2.1 एक्सरसाइज देखते हैं अपन, अच्छी तरह से समझेंगे अपन इसको, अच्छे तरह से। अच्छे तरीके से मतलब क्या होता है कि लॉजिक क्या है इसमें, लॉजिक क्या है। बच्चे को लॉजिक समझ में आ गया ना तो पूरी एक्सरसाइज आराम से सॉल्व कर लेगा, लेकिन लॉजिक समझ में नहीं आया ना तो साल भर मेहनत करते रहेगा लेकिन एक आ, वो समझ नहीं पाएगा। तो अपन समझेंगे कि इक्वेशन होती क्या है, कैसे उसको सॉल्व करना है और कैसे अपन उसे अच्छे से समझ सके ना। तो सबसे पहले देखते हैं अपन पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन दिया x minus two equal to seven. क्या है? X minus two equal to seven, x minus two equal to seven. Equation का मतलब मैंने आपको बताया था कि इक्वेशन का मतलब था इक्वल साइज। क्या होता है? Equal size. जैसे मान लीजिए एक तराजू है, तराजू है, है ना, इधर पे क्या है, एक तराजू है अपना, ये दो, हाँ ये अपनी वेटिंग मशीन है, दोनों क्या होना चाहिए? बराबर आना चाहिए, दोनों क्या होने चाहिए? बराबर आने चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इसको बोला जाता है, इसको बोला जाता है एल एच एस। क्या बोला जाता है? एल एच एस। और इसको बोला जाता है आर एच एस। क्या बोला जाता है? R H S. L H S और आर एच एस दोनों क्या होने चाहिए? बराबर, दोनों क्या होने चाहिए? बराबर। अब एक्स क्या है? एक्स क्या होता है? एक्स होता है अननोन टर्म। क्या होती है? अननोन टर्म, जिसकी वैल्यू अपन को नहीं पता, लेकिन अपन को दिख रहा है कि एक्स एक, एक्स का एक नंबर है जिसमें से टू सब्ट्रैक्ट करने पे सेवन मिल रहा है अपन को। एक्स क्या है? एक नंबर है जिसमें से अपन को टू सब्ट्रैक्ट करने पे सेवन मिल रहा है। तो ऐसा कौन सा नंबर है दुनिया में जिसमें से टू सब्ट्रैक्ट करने पे सेवन मिलता है? तो इकलौता नंबर है वो है नाइन, वो है नाइन। अगर मैं नाइन में से टू को सब्ट्रैक्ट कर दूं, नाइन में से क्या कर दूं, टू को सब्ट्रैक्ट कर दूं, तो मेरे को सेवन मिल जाएगा। ये तो हो गया, इसको अपन ने लॉजिक लगाया। अब पहले इसको समझे क्या होता है। तो देखिए वेट को बैलेंस करना है, वेट को क्या करना है? बैलेंस करना है। एक्स माइनस टू इधर पे क्या है? सेवन है, है ना। एक्स माइनस टू इधर पे क्या है? सेवन है। अगर मेरे को इधर से टू हटाना है, क्या, क्या, क्या हटाना है? टू हटाना है, तो क्या कर दूं मैं इधर पे टू दे दूं, क्या कर दूं मैं टू दे दूं। इसके पास माइनस का टू है, जब मैं इसको प्लस का टू दूंगा तो माइनस के टू से प्लस का टू कट जाएगा, तो इधर पे भी मेरे को प्लस का टू ऐड करना पड़ेगा, इधर भी मेरे को क्या करना, प्लस का टू ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या बचा? एक्स बचा, और वहाँ पे क्या बचा? नाइन बचा, वहाँ पे क्या बचा? नाइन बचा। आया समझ में? आया समझ में, है ना। तो इसको देखिए कैसे करेंगे सॉल्व। तो एक्स इक्वल टू सेवन, जब माइनस टू उधर जाके क्या हो जाएगा? प्लस का टू, माइनस टू उधर जाके क्या हो जाएगा? प्लस का टू। तो यहाँ पे हो गया प्लस का टू, यहाँ पे हो गया प्लस का टू। तो एक्स इक्वल टू क्या आ गया? नाइन। एक्स इक्वल टू क्या आ गया मेरे पास? नाइन। तो ये आ गया पहला क्वेश्चन। क्या हो गया? पहला क्वेश्चन। सिंपल सी बात है, है ना, बिल्कुल सिंपल सी बात है। इसी तरह अपन दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। दूसरा क्वेश्चन देखिए, y plus three equal to ten, पहले जैसे ही है, क्या है? Y plus three equal to ten है। Y का एक अननोन है, y का एक अननोन है। पहले समझिए क्या होता है क्वेश्चन, इक्वेशन क्या होती है पहले वो समझिए। दोनों साइड क्या होना चाहिए? बराबर, L H S equal to R H S होना चाहिए। तो y का एक अननोन है जिसमें थ्री ऐड करने पे मेरे को टेन मिल रहा है, जिसमें थ्री ऐड करने पे मेरे को क्या मिल रहा है? टेन मिल रहा है। तो ऐसा कौन सा नंबर है y की जगह पे रखूं जिसमें वो मैं थ्री ऐड कर दूं तो मेरे को क्या मिल जाए? टेन, मेरे को क्या मिल जाए? टेन। तो देखिए करके देखते हैं अपन। तो क्या करें, y इक्वल टू, अब मेरे को इधर पे थ्री ऐड करना है, है ना, मेरे को इधर पे क्या करना है? थ्री ऐड करना है। थ्री ऐड करने पे मेरे को ऐसा नंबर मिलेगा, है ना, थ्री ऐड करने पे मेरे को कोई सा नंबर मिलेगा। अगर मैं थ्री को हटाई दूं, क्या करूं, थ्री को हटा दूं, है ना, आपके पास थी, आपके आपके फ्रेंड के पास थी कुछ अननोन टॉफियाँ, है ना, अननोन टॉफी थी, उसमें से जब आप उसको पाँच टॉफी देते हो तो वो जाके आपके टॉफी के बराबर हो रही है। तो और आपके पास है पंद्रह टॉफी, आपके पास है पंद्रह टॉफी, तो सोचिए आप उनके फ्रेंड के पास कितनी रही होंगी, टेन, उसके फ्रेंड के पास कितनी रही होंगी, टेन। अगर मुझे पता करना है, अगर मुझे पता करना है कि उसके बाद कैसे रही होंगी पंद्रह, तो सोचिए कैसे करेंगे अपन पता फ्रेंड। जैसे ये क्या है, एक आप है, है ना, एक प्यारा सा आप है, और इधर आपका फ्रेंड है, है ना, ये आपका क्या हो गया, एक फ्रेंड हो गया, है ना। ये आपके, आपके पास है फिफ्टीन टॉफी, आपके पास है फिफ्टीन टॉफी, और आपके फ्रेंड के पास है टेन टॉफी, आपके फ्रेंड के पास है मान लीजिए एक्स टॉफी है, क्या है एक्स टॉफी है, आपको नहीं पता कितनी टॉफी है, लेकिन उसने बोला, आपके फ्रेंड ने बोला, बहुत शरीफ सा आपका फ्रेंड, उसने बोला कि तू मेरे को अगर पाँच टॉफी दे देगा, तो मेरे को अगर पाँच टॉफी दे देगा तो तेरी टॉफी और मेरी टॉफी क्या हो जाएंगी बराबर, तो तेरी टॉफी और मेरी टॉफी क्या हो जाएंगी बराबर, है ना, तेरी टॉफी और मेरी टॉफी क्या हो जाएंगी बराबर। अब देखिए अब क्या करें, अब थोड़ी सा दिमाग लगाइए कि अगर आप इसको पाँच नहीं देते हो, क्या करते हो, इसको पाँच नहीं देते हो, तो इसके बाद फिर से एक्स ही बचेंगी, पाँच नहीं दी आपके पास, आपके पास क्या बची, एक्स बची, और आपने से क्या करा, पाँच को पाँच हटा ली, अपने में से पाँच हटा ली, तो आपके पास क्या बची, टेन, तो आपके पास क्या बची, टेन। पहले भी उसके पास टेन ही रही होंगी ना, जब भी तो आपके पाँच हटाने पे वो टेन बच गई, क्योंकि उसने क्या बोला, अगर तू मेरे को पाँच देगा, अगर तू मेरे को पाँच देगा तो मेरी जाके बराबर होंगी, तो तू अब आप अपने में से पाँच डालो, आप अपने में से क्या डालो, पाँच डालो, तो भी जाके बराबर होनी चाहिए, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। तो इधर पे क्या है, वाई प्लस थ्री, अगर मेरे को इसको थ्री देना है, अगर मेरे को इसको थ्री ऐड करने पे टेन आ रहा है, तो मैं थ्री सेपरेट कर दूं, तो मैं क्या कर दूं, थ्री सेपरेट कर दूं, तो क्या करेगा, थ्री सराफत से जो उसका प्लस का था वो क्या हो जाएगा, माइनस का, क्या हो जाएगा, माइनस का थ्री। तो y इक्वल टू क्या आ गया, सेवन, y इक्वल टू क्या आ गया, सेवन, मतलब सेवन एक ऐसा नंबर है जिसमें थ्री ऐड करने पे मेरे को टेन मिलेगा, और ये इसका क्या हो गया, सॉल्यूशन, ये इसका क्या हो गया, सॉल्यूशन। बहुत सिंपल था ना। ऐसी थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, आप भी अपनी पेन कॉपी निकाल के रखिएगा और मेरे साथ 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 सॉल्व करिएगा, ताकि आपको भी समझ में आए, मेरे को भी समझ में आए। अब बच्चे इसमें क्या कंफ्यूज होता है कि सर पहले नंबर तो एल आर एच एस में था, अब तो एल एच एस में आ गया, तो कोई बात नहीं बेटा, इक्वेशन का मतलब क्या है, दोनों साइड बराबर, इक्वेशन का मतलब क्या है, दोनों साइड बराबर होनी चाहिए। तो सिक्स को मैं इधर लिखूं चाहे इधर लिखूं, एक ही बात है, इसको इक्वेशन को मैं ऐसा भी लिख सकता हूं। अब बताइए मेरे, मेरे को बताइए कि z, z क्या अननोन वेरिएबल है, z क्या अननोन वेरिएबल है जिसमें दो ऐड करने पे मेरे को सिक्स मिल रहा है, जिसमें टू ऐड करने पे मेरे को क्या मिल रहा है, सिक्स मिल रहा है। तो ऐसा कौन सा नंबर है जिसमें टू ऐड करने पे मेरे को सिक्स मिल जाए, ऐसा कौन सा नंबर है दुनिया में? तो ऐसा एक ही नंबर है दुनिया में, वो है फोर। ऐसा एक ही नंबर है दुनिया में, वो है फोर। और कैसे करेंगे भाई इसको, z equal to six minus two कर देना, दो दे ही रहे हैं, पहले दो अपन को उसको दे रहे हैं ना, जब जाके सिक्स बन रहा है, तो पहले अपन दो ले लेते हैं, पहले क्या करते हैं अपन दो सेपरेट कर देते हैं, तो सेपरेट करा तो क्या हो गया, सिक्स में से टू को सेपरेट करा तो z इक्वल टू क्या आ गया, फोर। अब आपको फील आया कि कैसे करना है सॉल्व, है ना, फील आया आपको कैसे करना है सॉल्व, तो इस हिसाब से आपको सॉल्व करना है। अब अपन फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। फोर्थ वाला क्वेश्चन देखिए, है सेकंड, सेकंड चैप्टर का, लेकिन फर्स्ट चैप्टर का उसमें कंसेप्ट यूज हुआ है। क्या है, three by seven rational number है जो मैंने फर्स्ट चैप्टर में कराया था, उसको वीडियो को आप अच्छे से देखिएगा। थ्री बाई सेवन और seventeen by seven, three by seven और सेवनटीन बाई सेवन, हमेशा ध्यान रखिएगा जब भी डिनोमिनेटर सेम होता है ना तो नंबर होल नंबर जैसे बिहेव करते हैं, नंबर होल नंबर जैसे बिहेव करते हैं। वो कैसे दिखते हैं अपने इधर पे, इस इक्वेशन में कह रहा है कि थ्री बाय सेवन में मैं कुछ ऐड कर दूं ताकि मुझे सेवनटीन बाय सेवन मिल जाए, थ्री बाय सेवन में मैं कुछ ऐड कर दूं ताकि मुझे थर्टीन बाय सेवनटीन मिल जाए। क्या करूं मैं, क्या कर दूं? तो पहला केस अपन थ्री बाय सेवन को हटाई देते हैं, अपन थ्री बाय सेवन को हटाई देते हैं। तो हटाने के लिए हमेशा जो नंबर प्लस में तो उसको माइनस में लिख दीजिए, माइनस में हो तो उसको प्लस में लिख दीजिए। आया समझ में? नहीं आया होगा तो अपन देखते कैसे। तो क्या करता हूँ मैं, इस, इसका जो थ्री बाय सेवन है ना, इसका जो थ्री बाय सेवन है वो प्लस में ऐड करने पे आ रहा है, तो मैं इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ। मैं उसमें क्या करता हूँ, सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ। कैसे? Three by seven plus x minus three by seven, क्या कर दूँ, माइनस थ्री बाय सेवन कर दूँ, equal to seventeen by seven minus three by seven, seventeen by seven minus three by seven. जितना इसके पास था उतना उसके पास था, दोनों में से क्या करा मैंने कम कर लिया है ना। सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्ट बोलिए, subtract three by seven from both side, both side है ना, subtract three by seven from the both side. अब थ्री बाय सेवन में से थ्री बाय सेवन चला गया, पूरी तरह से गायब। क्या बचा? एक्स बचा। क्या बचा? एक्स बचा। इक्वल टू डिनोमिनेटर सेम है तो इसका एलसीएम भी क्या आएगा, सेवन ही आएगा। ऊपर क्या thirteen minus seven, sorry seventeen minus three, seventeen minus three, तो एक्स इक्वल टू क्या हो गया मेरा, fourteen by seven. X equal to क्या हो गया, फोर्टीन बाय सेवन, चौदह बाय सात है ना, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, टू, एक्स की वैल्यू क्या आ गई, टू। यानी कि थ्री बाय सेवन में जब मैं टू ऐड करूंगा तो मेरे को क्या मिल जाएगा, seventeen by seven. Three by seven में जब मैं टू ऐड करूंगा तो मेरे को क्या मिल जाएगा, सेवनटीन बाय सेवन। तो इसका क्या आ गया सॉल्यूशन, ये इसका क्या होगा सॉल्यूशन। इसी को बोला जाता है solution of the equation, solution of the equation. अब सॉल्यूशन ऑफ द इक्वेशन थोड़ी अच्छे समझिए। आपके फादर ने आपको वन थाउजेंड रुपीज़ दिए कुछ सामान लाने के लिए, है ना, कुछ सामान लाने के लिए। आपको नहीं पता वो कितने का है, आपको नहीं पता कितने का है, लेकिन आपके फादर ने बोला कि जब आप, जब आप सामान लेके आओगे तो दुकानदार आपको सिक्स हंड्रेड रुपीज़ वापस करेगा। क्या करेगा, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ वापस करेगा। सॉरी, एक हज़ार के नोट तो आते ही नहीं ना, तो ऐसा करिए दो हज़ार का नोट ले गए, हाँ दो हज़ार का नोट ले गए। पापा ने आपके बोला कि सामान लेके आ जाओ, दुकानदार आपको छः सौ रुपये वापस, छः सौ रुपये देगा, है ना, दुकानदार आपको छः सौ रुपये देगा। तो अपना दिमाग लगाइए, जब वो दुकान आप पापा ने जैसे बोला छः सौ रुपये देगा तो आपने सोचा होगा ना कि वो चौदह सौ रुपये का सामान होगा, जब जाके वो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ मेरे को देगा, वो फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ उसकी कॉस्ट प्राइस होगी, जब जाके वो मेरे को सिक्स हंड्रेड रुपीज़ वापस देगा। तो फोर्टीन हंड्रेड क्या निकला, फोर्टीन हंड्रेड निकला सॉल्यूशन। फोर्टीन हंड्रेड क्या निकला, सॉल्यूशन। फोर्टीन हंड्रेड क्या निकला, सॉल्यूशन। ऐसा दिमाग लगाइए। इसके बाद देखते हैं अपन फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, अगर नंबर और उस वेरिएबल और उसके साथ कोई नंबर है तो वो दोनों मल्टीप्लाई में होते हैं, मैंने आपको पहले बताया था ना। तो सिक्स इंटू एक्स करने पे बारह आ रहा है, छः को किससे मल्टीप्लाई करे कि बेटा ट्वेल्व आ जाए। ऐसा कौन सा नंबर है, ऐसा कौन सा नंबर है छः को मल्टीप्लाई करने पे ट्वेल्व आ जाए। तो देखिए कैसे करेंगे अपन इसको। ऐसा कौन सा नंबर है जिसको मल्टीप्लाई करने पे क्या आ जाए ट्वेल्व, उस नंबर से पहले डिवाइड कर लीजिए, उस नंबर से पहले डिवाइड कर लीजिए। क्यों डिवाइड करेंगे, क्योंकि दोनों तरफ से वही है ना। अगर किसी नंबर को मैं सिक्स टाइम्स कर रहा हूं तो जाके मेरे को एक नंबर मिल रहा है ना, किसी नंबर को मैं सिक्स टाइम्स कर रहा हूं तो जाके मेरे को ट्वेल्व मिल रहा है। तो कैसे करें, तो six x equal to twelve है, डिवाइड Divide both side, divide both side by six. क्या कर दूं मैं, सिक्स से डिवाइड कर दूं दोनों साइड, तो मेरे को क्या मिलेगा, six x upon six equal to twelve upon six. Six से सिक्स गया तो एक्स इक्वल टू क्या मिल गया, ट्वेल्व, एक्स इक्वल टू क्या मिल गया, टू, सॉरी एक्स इक्वल टू क्या मिल गया, टू। यानी कि सिक्स में जब मैं टू का मल्टीप्लाई करूंगा जब देखो मेरे को क्या मिलेगा, ट्वेल्व। लॉजिक है ना, लॉजिक है, सिंपल सी बात है। इसी तरह से अपन देखते हैं सिक्स क्वेश्चन देखते हैं। तो सिक्स्थ वाला क्वेश्चन क्या कहते हैं, T upon five equal to ten, T S upon five equal to ten. ऐसा कौन सा नंबर है, ऐसा कौन सा नंबर है जिसमें जो फाइव से डिवाइड करने पे मेरे को टेन देगा, जो फाइव से डिवाइड करने पे मेरे को क्या देगा, टेन देगा। फिफ्टी रख के देखिए, फिफ्टी को फाइव से डिवाइड करिए तो फिफ्टी को जैसे आप फाइव से डिवाइड करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, टेन मिल जाएगा। लेकिन लॉजिक समझिए अपनी से, अगर मैं डिवाइड करने पे मेरे को दस मिल रहा है तो मैं मल्टीप्लाई करने पे वही नंबर आ जाएगा मेरे पास। डिवाइड करने पे मेरे को दस मिल रहा है तो मल्टीप्लाई करने पे क्या आ जाएगा, वही नंबर आ जाएगा, है ना। कैसे, five into T by five equal to ten by five. इधर से आगे तो क्या हो गया, फाइव से फाइव गया तो टी इक्वल टू क्या आ गया, फिफ्टी, टी इक्वल टू क्या आ गया, फिफ्टी। आप रख के देख लीजिए, फिफ्टी को फाइव से डिवाइड करेंगे तो टेन ही मिलेगा। यहाँ पे मैंने क्या करा, लिख लीजिएगा आप, multiply both side by five, है ना, multiply both side by five. Seven question देख लेते हैं हाथों हाथ। तो सेवन क्वेश्चन क्या कहते हैं, two x by three equal to eighteen, two x by three equal to eighteen. आप इधर पे क्या करिए, आप क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, क्या करिए, क्रॉस मल्टीप्लाई, है ना। सेम आप जैसे फाइव का मल्टीप्लाई टेन में कर देते तो फिफ्टी मिल जाता मेरे को, है ना। और कुछ नहीं रहता नंबर के नीचे, रेशनल नंबर के नीचे, तो वो वन लेता है, किसी नंबर को रेशनल नंबर बना सकते हैं अपन। तो वन का मल्टीप्लाई टी से करा तो टी का तो टी रहा, और फाइव का मल्टीप्लाई टेन से करा तो फिफ्टी हो गया, सेम इक्वेशन मिली। तो इसमें भी आप ऐसा करिए, इधर पे आप वन है, इधर के नीचे क्या है वन है, क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो क्या आएगा, two x into one equal to eighteen into three, two x equal to one into eighteen into three, है ना। कभी भी ऐसी इक्वेशन आए ना तो कभी भी आप ना मल्टीप्लाई जल्दी मत करिए ना, थोड़ी देर से करिए मल्टीप्लाई। अब देखिए इधर पे क्या आया, टू एक्स का मल्टीप्लाई वन में करो तो टू एक्स ही मिलेगा मेरे को, है ना। तो two x equal to eighteen into three, है ना। दो गुना है एक्स का इतना, तो एक एक्स क्या होगा, टू से डिवाइड कर दूं ना, अगर दो टाइम करने पे मेरे को इतना मिल रहा है तो एक टाइम करने पे क्या मिलेगा, आधा, है ना। चार टॉफीज मुझे दो बच्चों में बांटनी है तो क्या करूं मैं, दोनों बच्चों को आधे आधे टॉफी दे दूं, मतलब फोर टॉफीज को मैं टू से डिवाइड करूंगा। तो इधर पे क्या आएगा, x equal to eighteen into three by two, तो टू नाइन जा, टू नाइन जा, तो x equal to nine into three, nine three जा ट्वेंटी सेवन, नाइन इंटू थ्री जा ट्वेंटी सेवन। ये हो गया सिंपल क्वेश्चन। इसके बाद question one point six equal to six into sorry one point six equal to y upon one point five. अब कैसे सॉल्व करें इसको, बस सिंपल मल्टीप्लाई है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। इसके नीचे क्या है वन है, इसके नीचे क्या है वन है, मल्टीप्लाई कर दीजिए तो one point six into one point five equal to y into one, y into one आ जाएगा। तो इधर पे क्या आ जाएगा, one point six into one point five equal to y, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, इधर पे इधर एक तो आएगा फिफ्टीन, तो फिफ्टीन टू ट्वेंटी फाइव आएगा, टू ट्वेंटी फाइव आएगा और फिफ्टीन ऐड कर देंगे अपन उसे, तो पाँच दस, पच्चीस तीस चालीस, टू फोर्टी, तो इधर आ जाएगा two point four zero equal to Y. तो वाई की वैल्यू क्या आ गई, टू पॉइंट फोर जीरो आ गया ना। सिंपल था ना, बहुत चीज़ सिंपल थी। डिवाइड, डिवाइड और मल्टीप्लाई में क्या फर्क होता है, डिवाइड मल्टीप्लाई में क्यों जाता है linear equation में, बहुत अच्छे समझिए आप। जैसे आपने क्या कार्ड्स, कार्ड्स तो आपने खेले होंगे ना, कार्ड्स, तो कार्ड्स होते फिफ्टी टू है ना, फिफ्टी टू होते हैं। आप फोर कार्ड्स को फोर पार्ट में डिवाइड करिए तो हर इंसान के पास तेरह तेरह कार्ड आएंगे, है ना, हर इंसान के पास क्या आएंगे, तेरह तेरह कार्ड आएंगे। तो आप thirteen plus thirteen plus thirteen plus thirteen equal to क्या रहा है, फोर फिफ्टी टू, इक्वल टू क्या रहा है, फिफ्टी टू, है ना। कार्ड्स हैं आपके पास फिफ्टी टू है, आपने उसको चार पार्ट में डिवाइड करा, आपने उसको क्या करा, चार पार्ट में डिवाइड करा, तो हर इंसान के पास, हर इंसान के पास कितना है, थर्टीन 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 और थर्टीन आया। तो आप इसका सॉल्यूशन कैसे लिखेंगे, या तो thirteen plus thirteen plus thirteen plus thirteen लिख दीजिए तो भी जाके फिफ्टी टू आएगा। और दूसरा क्या करिए, thirteen into four equal to fifty two आएगा, thirteen into four equal to fifty two आएगा। अब मेरे को इसका सॉल्यूशन निकालना है, मेरे को क्या निकालना है, इसका सॉल्यूशन निकालना है। अगर मुझे ऐसा दिया जाता है thirteen into x equal to fifty two है, thirteen into x equal to fifty two है, यहाँ पे एक्स क्या शो कर रहा है कि थर्टीन को कितने पार्ट में डिवाइड करा ताकि वो फिफ्टी टू बन जाए, थर्टीन कितनी बार मल्टीप्लाई करा ताकि वो फिफ्टी टू बन जाए। तो आप बोलेंगे थर्टीन से डिवाइड कर दो तो एक्स इक्वल टू फोर आएगा। तो सेम इक्वेशन ऐसे ही है, जब मैं डिवाइड करता हूँ तो मल्टीप्लाई में क्यों जाता है, ताकि अपन इसको सॉल्व कर सकते, ताकि अपन इसको सॉल्व कर सकें। इसके बाद एट वाला, इसके बाद नाइन वाला क्वेश्चन। तो नाइन्थ वाला क्वेश्चन क्या था, seven x equal to minus nine equal to sixteen. तो seven x minus nine equal to sixteen, minus करने पे मेरे को सोलह मिल रहा है, माइनस करने पे मेरे को क्या मिल रहा है, सोलह मिल रहा है। तो मैं पहले मैं क्या करूँ, माइनस नाइन करने पे मेरे को सोलह मिल रहा है, तो ऐड कर देता हूँ नाइन, क्या करता हूँ, ऐड कर देता हूँ नाइन। तो इधर पे ऐड करा, ऐड नाइन बोथ साइड। ऐसा समझिए, फिर से, फिर से एक, एक चीज़ में ट्रिक ध्यान आई। देखियो अगर नाइन नहीं होता, नाइन हटा देता मैं, अगर नाइन हटा देता तो नाइन को, नाइन को सब्ट्रैक्ट करने पे मेरे को वैल्यू मिल रही है। अगर नाइन हट जाता, नाइन नहीं होता तो वैल्यू अपने आप बड़ी हो जाती ना, वैल्यू अपने आप क्या हो जाती, बड़ी हो जाती है, है ना। तो नाइन अगर मैं दोनों साइड ऐड कर दूं तो ये वैल्यू बढ़ जाएगी और ये वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो जो पहली वाली वैल्यू थी वो मेरे को मिल जाएगी। कैसा, seven x minus nine plus nine equal to sixteen plus nine equal to sixteen plus nine, nine से नाइन गया तो क्या आ गया, seven x equal to sixteen और नाइन क्या हो जाएंगे, ट्वेंटी फाइव, क्या हो जाएंगे, ट्वेंटी फाइव। तो एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, twenty five upon seven, x equal to क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव अपॉन सेवन। ये किसका, इस क्वेश्चन को देखिए, वही सेम है, माइनस एट करने पे, माइनस एट करने पे मेरे को क्या मिल रहा है, थर्टीन मिल रहा है। मतलब कुछ नंबर था जिसमें से मैं आठ को कम कर रहा हूँ तो मेरे को एक नंबर मिल रहा है। अगर मैं आठ दे दूँ उसको, अगर मैं आठ दे दूँ उसको तो मेरे को ओरिजिनल नंबर मिल जाएगा जो पहले होगा वो, है ना। तो देखिए इधर पे, तो फोर्टीन वाई माइनस एट, इसमें मैं कर दूँ plus eight equal to thirteen plus eight, तराजू देखा ना, जब तराजू में से कुछ भी निकालते हो कुछ भी डालते हो तो दोनों तरफ बैलेंस होता है। इसी टाइप से अगर मैं इधर पे प्लस एट कर रहा हूँ तो उधर जाके भी मेरे को प्लस का एट करना पड़ेगा। ध्यान रखिए कि दोनों साइन सेम होनी चाहिए। इधर प्लस का एट है तो उधर भी प्लस का एट, माइनस का एट होता तो उधर पे भी माइनस का एट होना चाहिए था। अब करिए तो माइनस एट और प्लस एट जीरो हो जाएगा, प्लस माइनस जीरो होता है क्योंकि, तो fourteen y equal to thirteen और एट, थर्टीन और एट क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन, क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन। तो वाई इक्वल टू क्या आ गया twenty one upon fourteen. Six class में पढ़ा होगा आपने, इसको सॉल्व करना है ना, इसको करेंगे सॉल्व तो क्या आ जाएगा सेवन, सॉरी थ्री, सेवन से करेंगे तो थ्री बाय टू, कितना हो जाएगा इधर पे थ्री बाय टू, है ना, क्या आ जाएगा three by two, y equal to क्या आ गया थ्री बाय टू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन तो सब बच्चे कर ही लेंगे, लेकिन इसमें ट्रिक बता देता हूँ मैं आपको। इलेवन वाला क्वेश्चन है, इधर पे सिक्स पी इधर पे नाइन है, क्या सेवनटीन प्लस सिक्स पी को मैं लिख सकता हूँ six P plus seventeen equal to nine, six P plus seventeen equal to nine. सत्रह देने पे नौ आ रहा है, सत्रह देने पे नौ आ रहा है, तो सेवनटीन को मैं छीन लूँ, क्या करूँ सेवनटीन को मैं छीन लूँ, हटा लूँ मैं, है ना, सेवनटीन को मैं छीन लूँ तो मैं मेरे पास एक ओरिजिनल नंबर मिल जाएगा, है ना, सत्रह देता ही नहीं हूँ मैं, तो क्या आ जाएगा six P plus seventeen minus seventeen equal to nine minus seventeen. देखिए इधर पे माइनस नाइन सेवनटीन है तो इधर पे क्या है माइनस सेवनटीन, तो इधर पे क्या लिखूंगा मैं subtract, subtract seventeen from, from both side, from both side, दोनों तरफ से सेवनटीन को छीन लिया मैंने, तो सत्रह से सत्रह चला गया, तो क्या बचा six P equal to nine minus seventeen क्या हो जाएगा, नाइन माइनस सेवनटीन कितना हो जाएगा, सोचिए सोचिए सोचिए, प्लस माइनस होता है माइनस और साइन बेड नंबर की तो आएगा माइनस का एट, क्या आएगा माइनस का एट, तो p equal to minus eight by six, two से डिवाइड कर दीजिए, तो टू से करेंगे तो क्या आएगा माइनस का फोर बाई थ्री, तो पी की वैल्यू क्या आ गई माइनस का फोर बाई थ्री, क्या आ गई माइनस का four by three. Similarly twelve question है, तो ट्वेल्व क्वेश्चन देखिए, ट्वेल्व वाला क्वेश्चन देखिए, तो ट्वेल्व वाला क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक्स बाई थ्री है, क्या एक्स बाई थ्री है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे क्या है वन है, तो वन को मैं क्या ऐसे लिख सकता हूँ पंद्रह बाय पंद्रह, fifteen by fifteen equal to seven by fifteen लिख सकता हूँ मैं, है ना। अगर आप करेंगे फिफ्टीन अपॉन फिफ्टीन तो भी जाके आपको वन ही मिलेगा ना, तो भी क्या मिलेगा आपको वन ही मिलेगा, फिफ्टीन अपॉन फिफ्टीन करने भी क्या मिलेगा वन ही मिलेगा। तो देखिए इसको क्यों लिखा मैंने, क्योंकि डिनोमिनेटर में क्या था फिफ्टीन था, इसलिए फिफ्टीन लिखा, सिक्सटीन होता तो सिक्सटीन लिखता। क्या आ जाएगा इधर पे x upon three equal to seven upon fifteen minus fifteen upon fifteen, क्या आ जाएगा seven upon fifteen minus fifteen upon fifteen, या फिर वही पुरानी मेथड दोनों ऐड, ऐड कर दीजिए, सेपरेट कर दीजिए फिफ्टीन अपॉन फिफ्टीन को दोनों साइड तरफ से, है ना, वो लिख दीजिए। तो इधर पे एक्स अपॉन थ्री, इधर पे क्या बचेगा पंद्रह तो एलसीएम आ जाएगा, तो seven minus fifteen, seven minus fifteen क्या हो जाएगा माइनस का एट, एट अपॉन फिफ्टीन, माइनस का एट अपॉन फिफ्टीन। यहाँ क्या बचा x upon three equal to minus का एट अपॉन पंद्रह, क्रॉस मल्टीप्लाई करा तो fifteen into x equal to minus eight into three, minus eight into three, तो एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा minus eight into three upon fifteen. आप सोच रहे होंगे जितने पहले के कंसेप्ट थे ना वो सब एक ही क्वेश्चन में लग गए, है ना, तो ऐसे तो क्वेश्चन टफ बना जाता है। तो थ्री फाइव जा, तो क्या बचा माइनस का एट ऊपर बचा और नीचे बचा फाइव बचा, तो माइनस एट अपॉन फाइव। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, माइनस एट अपॉन फाइव। तो ठीक है बच्चों, यहाँ तक अपन ने करी है exercise 2.1। इसके बाद अपन देखेंगे 2.2, तो उसके लिए आप रेडी रहिएगा, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। पूरी वीडियो देखिएगा, ऐसा कंटेंट आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगा, इतने अच्छे से समझाने वाला है ना। अगर आपको अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड के साथ इसको शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन करिएगा। Thank you for watching.
Tell me that you love me, tell me it.